Hello friends, easy cook and vlogs में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बाज़ार के Pizza बेस से instant pizza बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए मैं pizza base, sweet corn, onion, tomato, capsicum, cheese, pizza sauce, tomato sauce, chilli flakes और ऑर्गेनो यूज़ करती हूँ। सबसे पहले Pizza बेस पे हम Pizza सॉस को अच्छे से स्प्रेड करेंगे। उसके बाद थोड़ा सा टमाटो सॉस स्प्रेड करेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो कर भी सकते हैं या तो नहीं भी कर सकते हैं। अब फिर मैं इस चीज़ क्यूब्स को अच्छे से इस पर स्प्रेड करूँगी। आप चाहे तो मोज़रेला चीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, बट ये चीज़ जो होता है क्यूब वाले, ये थोड़े अच्छे क्रीमी टेस्ट देते हैं। अब मैं इस पर अनियंस के पेटल अच्छे से सजा के स्प्रेड करूँगी। इसके बाद मैं कैप्सिकम के, के कुछ पीसेस को इस पर स्प्रेड करूँगी। जहाँ जहाँ भी आपको जगह दिखे इसको एक बराबर लगा लेना है। इसके बाद टमाटर टमाटर भी आप इस पर अच्छे से स्प्रेड करें। अब मैं चिली फ्लेक्स यूज़ करूँगी, ऑर्गेनो, थोड़ा सा नमक। अब फिर से मैं इस पर चीज़ क्रश करूँगी और एक मैं इस पर स्लाइस वाले चीज़ का यूज़ करूँगी, उसको भी कुछ पीस कट करके मैं इस पर स्प्रेड करूँगी। ये देखिए मैंने स्प्रेड कर दिया। अब मैं इस पर स्वीट कॉर्न डालूँगी। स्वीट कॉर्न भी अच्छे तरीके से फैला लीजिए इस पर। स्वीट कॉर्न भी बाज़ार में ईज़िली अवेलेबल होता है। अब मैं इस पर नमक लगाऊंगी, थोड़ा सा फिर से चिली फ्लेक्स, ऑर्गेनो थोड़ा सा फिर से इस पर स्प्रेड करूँगी। अब मैं इसको अपने एयर फ्रायर में पंद्रह मिनट के लिए एक सौ पचास डिग्री पे रखूँगी। अगर आपके पास एयर फ्रायर नहीं है तो आप माइक्रोवेव या इसे ईज़िली तवे पे भी बना सकते हैं। मैंने इसे अपने एयर फ्रायर में बेक किया है। आप बीच में इसको रोक के देख भी सकते हैं कि अच्छे से बेक हुआ है कि नहीं। देखिए मेरा Pizza बेस कितना अच्छा तैयार हो गया है। मुझे होप है कि आपको पसंद आएगा। प्लीज़।